यू, what's up guys, कैसे आप सबी लोग, welcome back to another gameplay video, तो आज हम लोग दुबार से के लिए जा रहे हैं, जीरे 5, तो जैसे कि आपको कोई याद होगा, कि पिछले कई दिनों से पुलिस हमारा हाथ दोकर पीछा कर रही थी, क्योंकि हम लोग ने एक news reporter का murder कर दिया था, और वो चिज़ उसके camera man ने record करके, पूरी news में viral कर दी, पूरे के पूरे शहर में हर चोगा हमारे wanted के पोस्तों लग गए, और हमें इधर से उधर छुपना पड़ रहा था, और at the end, हमें अपना ही शहर छोड के भागना पड़ा, और फिर हम लोग भाग कर आ गए पलीटो में, जो कि एक बहुत चोटा सा गाव है, और मुझे लग रहा था कि पुलिस अमें यहां पर ढूरने नहीं आने वाली, बट पुलिस अगले ही देन यहां पर पहुच गई, लेकिन अच्छी बात तो यह कि वो लोग हमें ढूरनी पाए, क्योंकि मैं एक बहुत चोटे से घर में चुपा हुआ था, पर यार देखो, इस तरीके से पुलिस से भागते रहते तो एक ने एक दिन जरूर पकड़ जाते, और पीछा चुडाने के लिए हमारे पास बस दो ही ओप्शन बचे थे, पहला ये कि मैं सरेंडर कर दूँ अपने आपको पुलिस के हवाले करके और दूसरा ओप्शन किये कि मैं करूँ फेक डेथ, मतलब पुलिस को ऐसा दिखाऊं कि माइकल माला जा चुका है, अगर माइकल मर चाएगा, सब को ऐसा लगेगा, तो CDC बात है, पुलिस पीछा करना चोड़ देगी और मैंने यही करा प्लान के कोर्डिंग, अपनी फेक डेथ करी एक गांग्सर के थू अपने आपको मरवा के और मामला भी शान्त हो चुका है, पर प्रोब्लम पता है क्या है, मैं अभी भी लॉस एंटोस वापिस नहीं जा सकता क्योंकि अभी माइकल को मरे सिफ और सिफ दू ही दिन है और सीधी सी बात है अगर हम लोग वहां पर वापिस चले जाएंगे तो इस सच मुछ में बहुत ज्यादा अजीब बात हो जाएग इसनी सारी कार्स हैं इतना बड़ा घर है वहां पर एक अपना शोरूम है कितना एंजोए कर रहे थे वडियां पर एक थोड़ी सी बोरिंग लाइफ है मतलब बीच है बट बीच पे चार-पांच अपने दोस्त वही पुराने स्टाइल में पार्टी जो कि सच मुछ में बोर पार्टी चल लिए भया हो गया दूप निकल आई घर जाओ वापिस फिलाल मैं निकलता हूं मेरा जाने का मन इसलिए है इतना ज्यादा क्योंकि आज है माइकल का फिनरल मतलब में को यह देखना है कि आखिर का कौन-कौन माइकल के फिनरल में आने वाला है तो चलते हैं लो कि मैंना एक बार्बर शॉप पे चलके एक फेक बियर्ड लगवा लेता हूं ताकि थोड़ी बहुत लुक चेंज हो जाए और फिर फटा-फट से लोग वहीं पर चलेंगे और यह किया कसम से बाइक ना मस्त हो तो है लिकिन पत्थर पत्थर आ जाते है तो बहुत जादा ब लगवाने के लिए और वहां का बार्बरी में पहचान जाए तो भी बहुत ज्यादा बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है विए वेट वेट मैं यहां से पुलिस वगईरा का आना जाना हुआ और उनों ने भी हमें देख लिया तो तो भाई किसम से बैंड बच जाएगी एक अराम से मजह काट रहे है जिंदा तो बहुत दिक्कत हो सकते है इसलिए मेरे को वही रास्ते चूज करने है जहां पर लोगों का आना जाना बहुत कम है और वैसे भी मैं इस बाइक पर पूरा फेस दिख रहा है लेस ने ने मेरे को छोटी सी कार दे रहे है जो कि मैंने घर पाक करे भी है और अपना घर भी जादा दूर नहीं यही पर पास में है वहाँ पर चलके ना पहले गाड़ी उठाते है उस गाड़ी में जाओंगा मैं बार्बर शॉप पे और वहां से फटाफट बीर चेंज करवाएंगे और कप्डे खरीदूगा कुछ और फटाफट से कौन मत्तमीज है इसने यहां काड़ी इस थैरी पंचर कर ति यहित ना यही इस थैरती टाइर भी यह पंचर कर घिया और यह फ्रंट लेफट बला रॉला य yidh यहां बत्तमीज है अभी मेरे को फटे पट से से रिपेर खर्वानी भी ले जाना पड़े ।र मेरे पास ब्ल मैं बोली राथा कि दिख्कत आने वाली है और जैसी रोड पे गाड़ी या देखो ग्रिप ही खतम है वाई गाड़ी की चला कोई नहीं में को टेंशन नहीं है और रिपेरिंग शॉप पास में अरे ले तायर ही खतम होगे और इस ताइम पे गाड़ी रिम्पेर यार बजने जाली है वाई मिस्से बड़ी है तो मैं कुई दूसरी कारी ले ले लेता बाकि ठीक हम लोग पहुच चुके हैं यह क्या रखा है यह कुछ अलगी टाइप का एक्सिडेंट देकरों मैं दूसरी गाड़ी को परी चड़गी ठीक है भाई इतनी भी खतरना वीकल मत लो यार क तो भी मस्तिम गाड़ी भी रिपेर हो चुकी है और फड़ा पहले मैं कुछ अटेम से पैसे निकाल ले ले हूँ क्योंकि में कुछ अपने ले कुछ अप्डे भी खरीदे तो उसके लिए मिर पास पैसे नही है और साथ यह भी बाबर जोब भी जाना है वह के लिए पैसे म कुछ खड़े होता है मेरको जो पैसे निकाल ले है फड़ा फट से मैं निकाल ले तो शायद 1000 डॉलर से निकाल ली है अभी फड़ा फट से हम लोग चलते है अपनी गाड़ी को लेकर बाबर शॉप पे और यहां पर एम्बुलेंस आरी है मैंने इस बंदे को मारा और किसी ले शायद से एम्बुलेंस को बता दिया है है ठीक ठीक है मैं मेरे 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 को निकलना चाहिए एम्बुलेंस अब तक तक तो मैं यहां से अराम से निकल भी जाओंगा फिलाल हां बाबर शॉप ज्यादा दूर नहीं है पास में है पड़ा पर से पॉस्त हैं हम लोग बहा बाइदेवे लेस्टर को नहीं बता कि हम लोग यहां पर आने वाले हैं पिलाल यहीं कहीं पर थी उस बार्बर की शॉप ओवेटियरी ठीक है यहीं पर अपनी गाड़ी को मैं साइड में पाक लगा देता हूं इसके दुकान के अरे वापिस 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 अगी पुलिस आगी है दो मिनिट उक जा इनको चले जाने तो इसके बाद ही में निकलने वालो यह से ड़न सही टाइम पर लोग अंदर हो गए पार खड़े रहते तो किसम से बैंड बज़ा दे यहां पर कोई एक सगें यह काटी किया बाल तरसे ठीक है हमें बाल ही कटवाने अर कोई हम लोग फड़ा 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 कोई मैं यहां पर सी ती रहता है किस टाइप की बियर्ड साही लगने वाले हो रहा एसा लगना चाहिए कि हाया लुक चेंज हूई है हेस्टाइल के भी अप्शन है बट यह स्टाइल अच्छा है वैसे पहचान निपाएंगे लोग मैं को हैस्टाइल चाहिए नहीं करना माइकल की माफिया लुक ही जादा बेट रहती है तो यह बेर्ड करवा लेते है और देखें कि अगर कार फिर फिल कैसी आने वाले है यह पर फेक बीर्ड आचुके पने पास यह है वैसे तेख वी नहीं को बिल्कुल भी जादा चेंज आखों के आगे जाकर खड़े ने वाले हम सब कुछ चुप चुप के देखेंगे वाई अगर हम लोग आखों के गये लोगों की तो वह एदिन में पहचान जाएंगे तो इसलिए दूर दूर से सब कुछ में को देखना है कि कौन कौन आरे फुनेरल पे आने वाला मतलब मै जानना चाहता हूं किस किस को हमारी माइकल की डेथ का दुख है माइकल की फैमिली आएगी लेस्टर लेस्टर तो आये गई और देखते है कौन कौन अने फ्रेंड आने वाले है ट्रैवर फ्रैंक्लीन आते है या फिर ने ओ हाई आराम से यह तो भाई बिलकुल पैसे इनकी पहुत आगा मैं पहुत जाओं वर ताम से अभी अपना आधे से ज्यादा रास्ता कवर हो चुका है लोसांट पहुचने का और मैं बातों यह बातों में बहुत ज्यादा इंपॉर्टन चीज भूल गया और वह नए नए क्लोट्स बाइ करना मैं बीच पार्टी वाले प्रॉब्लम वाली बात नहीं है आग एक चोटा सा मार्केट है हम लोग लोसांट और में एंटर करने से पहले ही कपड़ी ले ले लिए अगर मैं सुधार मैं तो बिढ़ते ही रहूं है पूरे दिन कैसे भी कर लेते हैं लोग बागे ठीक है यही वाले में चोटे से मार्के तो मेरे साथ से ज्यादा बड़िया रहने वाला और विल्कुल माफिया लोग आए गार एक तों बड़ी बड़ी बियर्ड काला चस्मा और अभे इसके टांग भी जाता सुबह सुबह मैं पोचके भी शॉप खुली नहीं हुए है क्या यार में में को चलो कोई नहीं होगी फाइनली स्टोर ओपन हो चुका है और हम लोग अंदर चलके कपड़े परचेस कर सकते हैं बाइदे वे काफी वेट करना पड़ा बट कोई प्रॉब्लम वाली बात भी नहीं है अभी सिर्फ सिर्फ साड़े 11 बचे और माइकल के फिनरल का टाइम में 12 पीम तो हम लोग जादा बढ़िया लग रहा है और साथ ये ब्लैक शेट्स पी सच मुझ में काफी जादा मस्त है इस सभी चीज की पेमेंट मैंने कर दिया है और फड़ा फट सेम लोग निकलते हैं जहां पर माइकल का फेनरल होने वाला है 1142 हो चुके है अगर अब भी इंगलेंगे तो टा काड़ी भी है और फड़ा फट से निगलते हैं सीदा उस चर्च के लिए फुल स्पीड में देखते हैं आकर कारे गाड़ी कितनी तेश चल सकती है तो फाइनली गाइस मैं अपनी गाड़ी लेकर पोच चुका हूं लोस अंट और सच मुझ में मुझे ये देखकर बहुत ज लेकर चलते हैं बड़ एक सिगें यहां पर यहां पर इतनी सारी पुलिस क्या कर रही है यहां पर तो स्वैड भी आ रहे है मानता हूं माइकल क्रिमिनल था बटेया अब तो मड चुका है अब इतनी जादा सिक्योर्टी की ज़रत है फिलाल टीक है अपनी गाड़ी को लेकर फ्रेंड हो गया बिग माफिया हो गया चलकर अंदर देखें कोन को ना हुआ है फिलाल यह रॉल्स रॉइस प्लाक कलर के किसके मुझे तो बस यह पता करना है फिलाल लंबोग ने उस रेंज रोवर एस्वी जे और भी आगे बहुत सारी बढ़िया-बढ़िया कार्स है बढ़न इतन नॉर्मल पूलिस खडी जञए खडी एक बाइक है बस और धर दू कोप सहार है ओडिया ने यह हिस्ति इन उफेंदें देर माइकल का पॉफिन जाए गा गैं मिन फेक माइकल का पॉफिन जाए यह डेंटाग एक कर लाने बाले हैं और यह माइकल की डाट हिर् पीछे से घूम के अंदर जानेगा, I mean पीछे वाला रास्ता बंदोगा, but मतलब इसी गेट से जाएंगे, but इनके आगे से नी एंट्री करोंगा, भाग कराऊंगा, मैं पीछे से फड़ पड़ से कर लेते हैं, रोड क्रोस, रेड लाइट हो रहे हैं, let's go, अब लोग अंदर चलने का ट्राय करते हैं, शायद से लोग मुझे ना देखें, यह लोग देखें कोई दिकत निया, पुलिस या स्वाट में से किसी ने देखा ना तो ही प्रॉब्लम होने वाली है, फिलाल अभी ना सच मुच में बहुत ज्यादा इमोशनल मुवमेंट है, इन लोग के लिए इमोशनल मुवमेंट है, हमें तो पता है हम जिन्दा है, इन सब को लग रहा है कि इस टाइम पर माइकल जिन्दा नहीं है, और अब वो मढ चुका है, तो यहार अंदर सब के सब शायद रो रहे होंगे, या बहुत ज़धा उद यहां सीड़िया शायद राइट साइड में है, यही से ऊपर चलते हैं, और उपर चलकर ही मैं चुप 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 के देखता हूं कोन कोन आया हुआ है, बस उपर ज्यादा लोग ना हो तो बढ़िया रहेगा, फिलाल यहां पर यह लेडी है, जो कि शायद से बस पियानो हुआ बड़ी हैं, तो में दयरे बिले कोई डेंजन की नियाे रहा हूं होओ यहां देखता हुआ कि कोन कोन आया हुआ है, यहां पर यहां पर यहां है इ refhфごorma यहां बाद है कुछ बता च्हां हए रहा है, यहां पर और और आसे जान पिचान का नल्ग मैं आरह ऑ यहां आ बागी बैठे हुए है, पीछे लेस्टरो बैठा हुआ है, यह लमार बैठा हुआ है, और भी काफी सारे लोग हैं, जिने मैं पहचान नहीं पा रहा हूँ, वाकि ठीक है, यह कॉफिन पड़ा हुआ है, जिसके अंदर माइकल की नहीं किसी और की बोड़ी है, सब ने लाला के फ्लार्स रखती हैं, बढ़ ठीक है, मैं अपना छुपके खड़े रहता हूँ, यही पर थोड़ा बहुत देखते हैं कि आकरकार क्या चल रहा है, उसके बाद जब यह लोग आँसे निकलेंगे, तो हम भी साथ-साथ निकलेंगे, यार वैसे मुझे तो ऐसा लग रहा है कि बिग माफिया का भाई आया, और भी ऐसे बहुत सारे लोगा, सिम्मयोन, मतलब काफी सारे लोग हैं, जो कि माइकल के फिनरेल पर ही नहीं है, तो कहीं नहीं शाद से वो माइकल को पसंद नहीं करते हैं, बट ठीक है, अभी हमें पता चल चुका है कोन बंदे ढंके हैं, किन पर विश्वास किया सकता है और किस पर नहीं, फिलाल भी मैं पहली भार निकल कर आगया, क्योंकि मेरे को ना बिल्कुल ना वेट नहीं करना, पता चला वो अचानक से निकलना है, उनके पीछे-पीछे मैं निकलू और फिर कोई देख ले तो प्रॉब्लम हो जाए, अभी क वेट करते हैं, जब तक माइकल के कॉफिन को बाहर नी लेकर आया जाता, तो अभी फिलाल सभी लोग चर्चे से बाहर आ चुके हैं, और सारी की सारी गाडियां रेडी कर दी गई है, ग्रेवयाड ले जाने के लिए, माइकल की फैमिली वाइट वाली कार में बैट कर जाने पीछे स्वाट वाली वीकल में भाई बहुत खतरनाक स्वाट आर्मी है, तो यह भी साथ साथ जा जा रहे है, फिलाल मैं यह सोच लोग तो अपना जाते रहेंगे, थोड़ी देर में जितने भी बंदने जो सारे यहां पर आये वे थे, वो अपनी गाड़िया लेने यहां और अगर उन्होंने हमें देख लिया तो पका पहचान जाएंगे, इसलिए मैं सोच रहा हूं कि हम लोग भी आपर टाइम से निकल लेते हैं, अपनी गाड़ी उठा कर ठीक है, तो वैसे पता भी एक सीन यह है, कि माइकल को लो जाने के लिए इन्होंने कुछ टाइम के लि इसे चलते हैं, और फिर फटा-फट से पहुचते हैं ग्रेवयार्ट के लिए, तो अभी मैं अपनी गाड़ी को पीछे वाले रास्ते से लेकर पहुच चुका हूं लोस अंटोस के ग्रेवयार्ट पे, बाइदवे मैं यह सोच रहा था, कि माइकल के मरने के बाद भी पुल मैं अंदर कहां से जाओं यहां पर तो पुलिस ने रास्ते ही बंद कर दिया है क्योंकि शाथ इदर बहुत सारे नियूज रिपोर्टर्स आ गए हैं और सेफ्टी मेंटेन करने के लिए, पुलिस बाकी किसी लोग को अंदर नहीं जाने देरी, मतलब जितने गैस पहले बात इंदेर पीछे से एक रास्ता हो रहा है जांसे अंदर जा सता हो चुप चाप से पनी गाड़ी पो नहीं से निकाल लेता हूं वाईस अब बहुत सारे लोग आए में मुझे लग रहा था कि जादा लोग नहीं बट नहीं यहां पर जितनी सारी गाडी आया ना इसारी स पर चाहए इंहाद माइकल से मिलने के लिए इसमें जितने लोग आया है एवह गाड़ी जसके अन्दर माइकल के फेक कोफिन को लाया गया है और यह सब कुछ ले स्टर मैंनेज कर रा है मतलब इस जितना भी फेक प्रोसर्स चल रहा है माइकल के मरनेंका इस अब कुछ में बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है चुप चुप के घूमना मिल्क परेशान से जिंदगी हो चुकी है फिलाल वो देखो वहां पर शायद सारे के सारे लोग खड़े हैं यह हां यह यह विड मिरको ना उधर तो जाना ही है मैं यहां से भाग के चलता हूं इस तरफ से खड़े होकर देखेंगे कि आखिर कार कौन-कौन लोग आया है मेरे को प्रॉपर पता करना है कि कौन-कौन लोग सच मुछ में माइकल को परसंद करते थे और कौन-कौन नहीं ठीक है यहां पर फटा-फट में कवर ले ले दाओं अभी शाद से मेरे को कोई भी दूर-दू परसे नहीं देख पाईगा बस कोई पहचाने ना वर ना प्रॉब्लम हो जाएगी ठीक है तो फड़ा-फट से हम लोग अपने बनाकुलर से निकालते हैं और सामनी के तरफ जूम मार कर देखते हैं कि आखिर का ओ यही है तो सारे-टे सारे-टे माइकल के फैमिली मेंबर्स वेट, मैं इसको दुश्मन मानता था लेकिन यार सच मुछ में इसको माइकल की डेथ का भाई दुख है यार कसम से, बिग माफिया का भाई, इसका तो चलो आना बनता ही था आकिर कार ये तो अपना अच्छा आसा दोस्ता है बठा, अभी मेरे को काफी सारे जो अपने फ्रें अपने का बिल्कुल मन नी कर रहा है, लेस्टर अराम से खड़ा हुए बीचे, आप इना मेरे को बिल्कुल नी समझा रहा कि हमें क्या करना चाहिए, मतलब पुलिस से तो हमने पीछा छुडा लिया है, बट आर अपनी लाइफ सच मुछ में बहुत जादा बोरिंग हो चु दाड़ी निकालेगी और फिर सच मुछ में बहुत जादा बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी, इस चीज का पका कोई ने कोई सोलुशन तो हो का लेस्टर के पास, बट लेस्टर ने में खुद बोला है कि हमें कम से कम एक महीने तक तो अपने शोहरी वापिस नहीं आना और तो हमेशा मुछ हुपा कि घूमना है, सबसे दूर ही भागना है, किसे क्या आखो क्या आगे नहीं जाना वरना वो में पहचान जाएगा, और यह सच मुछ में बहुत जादा बोरिंग लाइफ है, मैं एक बारी ना लेस्टर को उपर ही बुलाता हूँ, यहां पर उपर एक इन सब चीज से बाहर निकलने का और वो काम बस लेस्टर ही कर सकता है, तो मैं अपना फोन निकाल लेता हूँ, फड़ा फट से लेस्टर को कॉल करते हैं, और जल्दी से उसको मैं मिलने के लिए यहां पर उपर बुलाता हूँ, यह बहुत जादा बड़ी है जगा है, मेरे इन होगा बड़ी दर दो तीन लोग हैं, कोई नहीं, मैं उधर फेस करके खड़े हो जाता हूँ, फिर बात कर लेंगे लेस्टर से, ओके तो मेरे फिलाल लेस्टर से बात हो चुकी है, और वो पहली बात तो सुनते ही हरान हो गया कि आकिरकार हम लोग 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 लो लाइफ टाइम इस तरीके से सब लोग से चुपके घूमना पड़ेगा, बड़ एक बंदा है जो कि हमारा काम कर सकता है, मतलब वो कोर्ट में हमें बेगुना साबित करा देगा, तो फिर हम लोग अराम से पहले जैसी चैन की जिंदगी जी सकते हैं, लेकिन उस बंदे से मि अराम सुझाना बट यार देखो मेर से बिल्कुल वेट नहीं हो रहा, मैं अभी के अभी लिवर्टी जाने वाला हूं, सीजी सी बात है, यहां पर गूम सकते नहीं है, चैन से, तो मैं फटाफट से निकल ला हूं सीधा लिवर्टी के लिए, वहां पर चल कर देखते हैं कि आकर कार क्या सीन है, क्या वो बनना हमारे लिए काम करता है या फर नहीं करता है, मैं सबसे जासा है तब पैसे लेगा, जितने पैसे लेगा भाई सारे पैसे दे देंगे, बट अभी मर पस बिल्कुल पैसे नहीं है, जितने पैसे थे वो सारे हमारे घर में थे और घर पर सीधा Liberty City के लिए लेट्स को तो मैं भागता भागता आ चुका हूं फड़ा फट से पाकिंग में जल्दी से चल कर बैठते हैं अपनी गाड़ी में और निकलते हैं सीधा कर ले वैसे उसकी नहीं है यह जगा यार काड़ी निकालने के लिए थोड़ी है बागी है मैं अभी ना कोई नॉर्मल फ्लाइट ही पकड़नी पड़ेगी माइकल का जो प्राइविट जट है वो खराब हो चुका है भाई मेंटेर्स करवानी पड़ती है और हमार पर पैसा न नैशनल एड़पोर्ट पे जहां से में लिबर्टी सिटी की फ्लाइट मिलने वाली है बट वेट आज तो यहां पर पहुत जादा भीड है यहांने लंभी लंभी लाइन में लगना पड़ सकता है टिकेट के लिए फिलाला भी अपनी गाड़ी को यही पर पार्क करते हैं स पंदे से मिलना है और पता करना है कि वो में बचा सकता है या फिर नहीं फिलाल टिकेट वगेरा तो देखनी पड़ेगी किस साइड मिल रहे है क्योंकि मैं भी इस एरपोर्ट में बहुत कम आया हूं वाकि भीड काफी जादा लग रही है मुझे सच मुच में सामने तीन च जाते है ठीक है यार इस लाइन में खड़े खड़े इतनी देर हो गई है बट यह लाइन आगे बंदे का ना में ले इस तरीकी से सच मुच में बहुत टाइम वेस्ट होगी एक ही बंदा था उसमें और वह भी निकल कर चला कि और इसको देखना मैं इसके भर दूगा ज़ल पॉइट नहीं यार माफियलो किसी कपड़ों में आ रही है और जिस बंदे से मिलने जा रहे है और इसको भाई सच में अलगी जल्दी मची भी है पता है उदर से भी भागता हुआ है फिर टिकेट भी इसको मेरे से पहले चीए थी और भी चेकिंग वगर अपनी करार है मैं के लिए और काफी टाइम बाद में इस बड़ी वाली प्राइट में आकर बैठा हूं मतलब इससे पहले हम लोग अपना प्राइवेट जेटी उसकरते थे लिवर्टी जाने के लिए वर्ट फाइनली हमारा प्लें टेक आफ हो चुक है जल्दी से पोस्टें लिवर्टी और तो अभी फिलाल अपना प्लें पहुच चुक है लिवर्टी सिरी के एरपोर्ट पे एं लैंड करने वाला है सामने एरलाइन पे बाइद बंदे से हम लोग मिलने के लिए याँ पर आये हैं उसने हमारे लिए एक गाड़ी भिजवा दिया बाहर एरपोर्ट के तो मैं बस आ पर आचुका हूँ एरपोर्ट के फड़ाफट से चलते हैं सामने पिक अरिया पे चाहाँ पर उस बंदे ने मुझे लेने के लिए एक गाड़ी बेचिया है जसका नंबर है एन 895 यहां पर तो मुझे कोई भी खाड़ी पार्क हुई हुई नहीं नजर आरे बेट एक ब्ला फड़ाफट से पहुचते हैं वैसे इस ताइम पर लिबर्टी सिटी में कितना ज्यादा खतरनाक वैदर हो रहा है मतला फुल स्नौ वाला मौसम हो और शार्ट से अलकिल की स्नौ फोल ही हो रही है फिलाल यह बंदा मुझे पता नी कहां पर लेकर लेकर जाना चाह रहा है है अब है इस ताइच उफ लिबर्टी के पास लेकर आ चुका है यहां पर यह एक हैलिकॉप्टर है क्या आप हम लोग है तुन है जाने वाले हैं यह तुछ फटा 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 मुझे पर निकलते हैं इस ने को यही पर डॉप कर आ है और सामने खड़ा हो और वह बाडिगार् इसको मैं मार के अराम से कुछ भी कर सकूँ बट यह है असली सिक्योरिटी गार्ड फिलाला भी इसके साथ हेलिकॉप्टर में बैठ कर चलते है उस बिल्डिंग तक मैं सही था वो बंदा सच मुच में बहुत जादा है अमीर है जल्दी से पोस्टे हैं उसके घर पर और पर चलकर बात करते हैं समझ नियारा अगर कब पहुचेंगे पहले फ्लाइट से यहाँ पिर गार्डी से आप होचेंगे वहली कॉप्टर से जा रहे हैं बट यह इस बार शायद पाइनली उससे मिल लेंगे लेट्स को तो भी फिलाल लिबर्टी के मस्त नजार एंचोय करते हम लोग पहुचने वाले हैं उस बंदे के पेंटाउस पे मुझे बिल्कुल ने विश्वास हो रहा है मुझे लग रहा था कि किसी घर पर जाने वाले हैं या किसी बहुत लक्शिरी प्लेस पर जाने वाले हैं बट उस बंदे ने पेंटाउस अपनी बिल्टिंग के टॉप फ्लोर पे मिलने के लिए बुलाया है और हेलिकॉप्टर डायरेक्ट वहीं पर लैंड होगा हमें कई पर इधर उदर जाने की जरूत नहीं है लेट्स को तो भी फिलाल अपना हेलिकॉप्टर लैंड कर चुका है इस हैली पैट पे फिलाल भी जल्दी से हम लोग इसके पास और देखते हैं कि आकर वह बंदा कोन है वैसे वेट यह ब्लू वाली रॉल्स रॉइस से हमारे पास भी ती ना काफी जाता बड़िया लग रहे है पता नहीं मुझे इसा क्यों लग रहे है कि शाद सी वही वाली कार है फिलाल यह यह वह बंदा फट आपर से चल इस टाइम ना मेरे को पूरी की पूरी कहानी बतानी पड़ेगी शुरू से लेकर एंड तक कि हमने एक नियुर्ज रिपोर्टर को मारा था फिर उसके बाद पूलीस हमारे पीछे पड़ गई हमने फेक डेथ करी सब कुछ क्योंकि यह शाद से मेरे को एक लॉयर लग रहे ह वह शाद से कोट में हमें बेगुना साबित करके हमें बचा ले ओके तो भी फिलाल मैंने यहां पर बैट के इसको पूरी की पूरी स्टोरी बता दिया और मुझे अच्छे से मालूम था कि यह बंदा इतनी एजली हमारे लिए काम नहीं करने वाला मतलब यह कहता हो रहा है क सारी प्रॉब्लम्स दूर कर देगा हमें भी इसके लिए काम करना होगा लाला भी मुझे निकलना होगा लॉसंत ऑस के लिए क्योंकि इस कि में काम बीकाह है पहले जैसी नॉर्मल हो जाएगी फिलाल भी एक सिकिंड अच्छी बात तो यह है कि मेर को भी ना वापिस एरपोर्ट नहीं जाना पड़ेगा क्योंकि इसका बॉड़ी गार्ड हमें लॉस सांटोस सोडने के लिए चल रहा है और अगर अपना काम पूरा हो जाता है तो यही ह लटर है लेस्ट्रों हमारी हेल्प कर सकता है इसकाम में बट एक चोरी दुपार से या तो इस चोरी के बाद मायकल बची जाएगा अगर चोरी सक्सेस्फुल खुए तो बट अगर चोरी या एं सक्सेस्फुल होती है हम लोग पकड़े जाते है तो हो तो माईकल का गेम होना पक्का है बढ़ा लेस्टो हमारे साथ है उसका मास्टो माइंड प्लान कभी पेल नहीं होता तो शायद इस बार भी नहीं होना चुछ है फड़ा फट से निकलते हैं लो सांटोस के लिए बागी एक बारी आप लोग चारो तो आप नजारे देखो है लिवर्टी के मतलब इतनी चोटी से बिल्डिंग पई इस बड़ा है इस बड़ा है इसली लैंड करवा दिया है फिलाला भी जल्दी से मुझ चलते हैं लेस्टो के बास और उसको पूरे प्लान के बारे में बताते हैं मतलब प्लान तो खैर वहीं बताएगा बड जो बंदी की डिमांड हो में को बतानी होगी कि हमें पैसिफिक बैंक में हाइस करनी है तब हमारी हमारी हल्प करने वाला है बाकि इतने अजीब जगा आने का रिजन यही है कि बाहिए को सीधी सी बात है हमें किसी की नजरों में नहीं चुपके रहना यह लोस अंडोस है वह लिबर्टी सेटी वहां पर किसी को पता चलता है हम फोन वगरा यूज कर रहें कॉल्स कर रहें तो पता चल जाएगा हम लोग जिंदा है बाकि यह लेस्टर यहां पर अपना सोर है बचारा रात बहर अपना काम करते रहते हैं दिन में मस्ती से सोर है जगाते हैं इसको चलो गाईस अभी फिलाल मैंने तो उठा दिया है और साथ ही मैंने इसको यह भी बता दिया है कि उस बंदे ने हमें पैसिफिक बैंक में चोरी करने के लिए बोला है और लेस्टर गह रहा है कि यह काम सच मुछ में काफी ज्यादा मुश्किल होने वाला है और इसको इसकी प्लानिंग बनाने में थोड़ा बहुत टाइम चाहिए इसमें से तीन से चार गंटे का ही टाइम मांगा है वैसे बाकि हम लोग भी लास नाइट से सो ही नहीं लिबर्टी गए थे रात में पूरा ट्रैवलिंग में निकल गया अभी थोड़ा पोर टाइम है जब तक लेस्टर प्लान मना रहा है हम लोग कुछ तो मॉडिफाय कर रही है इसमें वेल्डिंग करके और लेस्टर कोई चोटी सी रिमोर्ट कंट्रोल कार चला रहा है है मुझे नहीं मालू कि अकर कारिन की क्या प्लानिंग मेरे पैर में मच चड़ा दियो पता करते हैं लेस्टर से बाट की काफी सारी प्लानिंग शा लेस्टर ने रिमोर्ट कंट्रोल कार बनाई है मतलब उस कार के अंदर कोई तो बहुत खतरनाक सा कैमरा है जो कि सारी चीजों को स्कैन कर सकता है अगर वहां पर कोई भी हाई सिक्योरिटी हुई तो फिलाल अभी लेस्टर ने मुझे यहां से बाहर चले के लिए बोला एक गाड़ी कर रहे है वी जाणाने में दोने बैट कर जाने वाले पैसिफिक बैंक के लिए और मैं बैंक के अंधर नहीं जाहूंगा बैंक के लेस्टर जाएगा और मेरी तरफ से जाए पर रिमोर्ट कंट्रोल कर ने बार हूँ चल्दी से बैठते हैं फड़ा-फड से निकल कैसी होने वाली है तो यहां पर थोड़ा सा अगे बढ़ जाता हूं लेस्ट अपना यहां पर बैठ जाएगा इंद बोक्स को में रखना है पहले ट्रंक में तो फड़ा फट से गाड़ी का ट्रंक ओपन कर देते हैं ताकि लेस्ट और इस बोक्स को रखकर आजए अपने साथ बैठने के लिए और भाई घाड़ी सच में बहुत ज्यादा फ्यारी लग रही है चल्दी से इसको लेकर चलते हैं पैसिफिक बैंक के लोड़ी ट्रंक कुला ही रहा है और तो फिलाल कि मैं अपनी घाड़ी लेकर पहुचने वाला हूं पैसिफिक बैंक के लिए वैसे यह अपने घर से ज्यादा दूर नहीं है पास में और यह देखो भाई कैसा सा रोड है इतना ट्राफिक रहता है और बंदी कहीं पर भी गाड़ी रोक के रखते हैं मैं पहुच चका हूं यह जो आप समने बड़ी सी बिल्डिंग देख पा रहे हो ना अज इसी बिल्डिंग के सबसे बहले हैं मैं सारे के सारे CCTV चेक करने कहीं से पता नहीं चुलना चाहिए कि हमने ही चूरी करी है और यह सेकिंड गेट है यहां से भी नहीं जा सकते पीचे वाली गली में लेकर चलता हूं वहीं पर कोई ना कोई एंटरेंस है बाग ही remote control कार अंदर बेचनी है यह पता कर देता हूं क्योंकि मेरे को bank के रहना है हम लोग remote controlled car चलाने वाले आसे जाएगा back ऑंधर और हम लोग यही पर quji में बैट के विस remote control car को control करने वाले इंगा च्ला गया मैं इस bo bash गाड़ी को निकाल के पीछे भीचे भेंच देता हूं हम भी तो अभी फिलाल मैंने सब्सक्राइब के साथ हम लोग चलते हैं बैंक में बाके यार हमें अपनी गाड़ी को जादा से जादा लेस्टो के पीछ चुपा के रखना है कि सिर्वी सिक्योरिटी गाड़ की नजर में नहीं आना और अगर हम पकड़े जाते भी है तो प्रॉब्लम वाली बात नहीं है ल लोग इस बॉम को ब्लार्स करके गाड़ी को डिस्ट्रोई कर देंगा भाई बच्चा है क्या काड़ी दिगी ने उसको पर चड़के खेलने लग गया तो फिलाल में अपनी आर्सी कार लेकर आचका हूं पैसिफिक बैंक के अंदर मुझी लेस्टो के पीछे-पीछे जाना जादा भीड की बात कर रहा था यहां पर तो लाइन लगी पड़ी है पूरे बैंक में कैसम स्यार लोग सेंटोस में बहुत ज्यादा इवनने पैसे निकल्वाने की ज़र होता है फिलाल यहां पर है सीसी थीवी इन कॉंस्टेंट ओपरेशन वेट डराने के लिए लिए नह और कार पर नाया है अभी मेरे को अपनी गाड़ी को यहां पर सोफे के पास सुपा लेना चाहिए और फटा-फट से मुझे अपनी स्कैनिंग बोड में जाना है ताकि मैं सारी सिक्योरिटी को स्कैन कर सकूँ इस कैमरे के थ्रू तो भी फिलाल मैं चुका हूं इस गाड़ी इस गाड़ी को पीछ रखना आए और शायद से मुझे बाहर निकलना चाहिए पहले स्कैनिंग मौट से बाहर निकलते हैं और फटा फट से पनी काड़ी को लेकर यहां पर बहुत जादा गलत लेवल स्कैनिटी है हमें प्लान में कुछ चेंजी इस करने है यारि यह यह ले बलकि security बैंक वालों ने लगाई है अब देखते हैं अगर का लेस्टो प्लान में क्या चेंजिस करता है और हमें क्या क्या चाहिए होगा बैंक में चोरी करने के लिए तो भी फिलाल लेस्टो ने वापिस से अपनी RC कार को गाड़ी के ट्रंक में रखवा दिया है और यह कहा है कि प्लान में हमें कोच चेंजिस करने पड़ेंगे अगर हमें पैसिफिक बैंक में एकदम सक्ससफुली चोरी करनी है तो बाकि जो न्यू प्लान है वह में लेस्टो वहीं पर चल के बताने वाला है बागे जल्दी से बैठते हैं काड़ी में फड़ा फट से निकलते हैं उस लोकेशन के लिए और पता करते हैं कि एक आखिरकार पूरा का पूरा पूरा प्लान है क्या ओके तो भी मेरी फिलाल लेस्टो से बात हो चुकि है और ने मुझे न् वहां पहुच जाएगी बगल में दो दो पूलिस डिपार्टमेंट बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है और रात के टाइम में वह लेजर्स प्रॉपर वर्क करती है अगर उस लेजर से एक से के लिए कोई टैच हो गया ना तो पैसिफिक बैंके सारे दर्वाजे अपने जो कि जाएगी पैसिफिक बैंक के लिए मतलब दर्वाजे लोग होंगे तो हम लोग दर्वाजों का यूजी डी कर रहे हैं अब जो टैनल बनानी है उस टैनल को बनवाने के लिए हमें कुछ कंस्रॉक्शन वर्कर चाहिए तो इसलिए मैं अपनी गाडी लेकर जा रहा हू तो मैं इस टाइब के सिफ दो ही लोग को जानता हूं जो कि है ट्रैवर एंड फ्रैंकलिन अब सीन पता है क्या हम लोग नहीं ले सकते क्योंकि उनसे हमारी बहुत जाता बुरी तरह दुश्मन ही है उल्टा वो लोग तो मुझे ही मारना चाहते है पर लेस्र कह रहा है कि ए यह काम करा दें क्योंकि अपने पास अपना शोरों वगार है हम सब कुछ दुबारा से कमा के बना लेंगे कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है और हाँ अच्छी बात है कि ट्रैवर फ्रैंकलिन से दुबारा अपनी दोस्ती हो जाएगी तो चलो गाइस अभी मैं पहुच काली काली बेली बैंड बज्जा है इनके पास इतनी जादा सिक्योरिटी थी और मुझे यहां पर दूर दूर तक एक बंदा भी नहीं नजर आ रहा है और जैसे हैं इस घर पे कोई रहता है और यह सब कुन लोग है तो टूरिस्ट यहां पर घूंगने फिर ने आएवे हैं सामने इसका एक सिक्योरिटी गाड गेट पे खड़ा हुए है इससे एक बारी परमीशन लेकर घर के अंदर चलते हैं और ट्रावर और फ्रैंकलिन को सोरी बोलके वापे इससे अपना दोस्त पनाते है क्योंकि इस ताइम उनकी सच्मिच में बहुत ज्यादा जरू होता है दोबिना मेरी फिलाल ट्रावर और फ्रैंकलिन के बॉडिगार्ट से बात हो गई है और यह कह रहा है कि घर के अंदर जाने की कोई जरूत नहीं है क्योंकि ट्रावर और फ्रैंकलिन को पिछले अफ़ी पुलिस पकड़ कर लेगे और वो लोग दोनों के दोनों जेल में बं कि मैं खाली पिली ट्रावर फ्रैंकलिन को गलस समझ रहा था कि यार वो लोग माइकल के फिनरल में भी बिचारे कहां से आएंगा आपिरकार वो जेल में बंद हैं इसा क्या हो गया इतने टाइम से वह पुलिस से बच रहे थे मेरे को लग भी जाता कि पुलिस उने पकड़ है मतलब देखो अभी आमें पैसिफिक बैंक में चोरी करने के लिए ट्रैवर एंड फ्रैंकलिन की जुरू होता है और लेस्ट रहा है कि हम टनल बनवा रहे थे कंस्रॉक्शन वर्कर के तुरू तो क्यों ना हम लोग एक टनल और बनवा ले जो की जाएगी प्रिजन के नी बहुत आपको यह जाएगा यह बहुत सारे लोग है बड़िन का जो इंचार्ज है वो मुझे कहीं पर वेड़ यही है क्या मुझे यही लग रहा है तो मुझे फटा पट से इसी को पगड़ कर लेकर चलना है वाकि यार इस ताइम पर कुछ तो सब्जा रहा है अब अपने माइकल की बात ना सुनने का क्या नतीजा होता है गन मैंने निकाल लिया है और खुदी चुप-चौप से इक साइलेंट अरिया में आचोगा है ओ बाइसाफ है इतर पीछे सर एक सेगिन का ध्यान का है इतना जाता बीजी हो रहा है इसको गनी ने नजर आरी पहांस की देख अब बोल फाल तो अभी इसके आलत खराव हो चुकी है और अपनी बात यह प्यार से मानने वाला है ओल राइट तो भी फिलाल मैंने साथ-साथ गाड़ी में चलने के लिए बोल दिया है क्योंकि पूरा फ्लान तो यार देको लेस्टरी एक्स्प्लेइन करने वाला है मैं इ यूड़ सब्सक्राइन के लिए करते ह सबस्थिर्प्राइन के लए कर दिश्यार बने लूप लेकर जल्ते सबस्क्राइन के पास प्रेसन के बने बने के लिए हैं कि तो भी कॉल रि conjunto शाल करए ताकि सानस , वह इस मिलाता है एंडान घास क्वर्बार कि बस बनाता एम बनान पोस्ते उस लोकेशन पोडे बाइकर को क्या है वाई रेस लगाना चाहरा है कि हमारी डॉच चेलेंजर के साथ वेड अभी इस कोब टेक करतें एक सेकिंड के अंदर नहीं है इसके बाइकर स्पीड काफी अच्छी कासी है पर आखिर कार अपनी गाड़ी बहुत जादा खतरन तो हमने जुस बंदे को किड्नाफ कर था उस ने अपने सभी कंस्रॉक्शन वर्कर को भी इसी लोकेशन पर आने के लिए बोल दिया है शायद कुछी तेर में वो लोग भी आते होंगे फिलाल हमको अपनी गाड़ी को यहीं कहीं पर साइड में लगा देते हैं क्योंकि लेस बहुत जल्दी फिलाल अभी हम लोग पहले उतरते हैं आपर ओकी काईस तो भी इस पंदे ने अपनी वर्कर को पूरा को पूरा प्लान समझा दिया है कि किस तरीके से में जल्दी से जल्दी प्रिजन तक के अंदर पहुचने की टैनल बनानी है फिलाल लेसर और यह जा रह मतलब इतना कोई छोटा काम नहीं है थो बहुत जादा खतरनाव फिकल आई है थोड़ा बहुत शोर मचेगा पर अपना काम जल्दी से जल्दी पूरा हो जाएगा दो से तीन घंटे में मैं पता क्या चाहता हूं कि आज रात होते ही यह काम कम्प्रीट हो जाए मतलब रात ह होने से पहले क्योंकि अपना चोरी करने का प्लान रात के तीन से चार बजी गई है उस टाइम पढ़िया रहेगा वैसे कैस देखो टैनल तो बन जाएगी बट मुझे पता है डर क्या लग रहा है कि मैं प्रिजन के अंदर तक कैसे जाओंगा मतलब टैनल में प्रिजन के अ फिलाल ये दोनों काडियांस टाइम पर जा रही है आगी की तरफ में मतलब इन ही के बॉस ने जहां पर टैनल बनाने के लिए बोला होगा ये लोग वही पर जाने वाले है बस मुझे खड़े ओकर इनका धान रखना है कि ये लोग काम कर रहे है या फिर नहीं तो फाइनली पूरे के पूरे चार घंटे बाद इन लोग ने प्रिजन के अंदर जाने की टनल को बना कर कॉंपी कर दिया है और सच मुझ में इनके बॉस ने बहुत चाहदा स्मार्ट वर्फ कर रहा है यहाँ पर और एक ऐसा सीवर था एक ऐसी टनल थी जिसमें प्रिजन का सारा गंदा पानी बहार आता था इनोंने बस क्या करा इस मतलब पूरे जगा को इस बड़ी मशीन के तरू आगे से ब्लॉक कर दिया था कि सारा पानी कहीं और ही निकल जाए और इस वाली टनल को पूरा का पूरा ड्रेन कर दिया मतलब अभी हम लोग प्रिजन के अंदर जा रहे है एक गटिया पुराने सीवर के तरू सच मुछ में इनोंने टनल बनाने में जादा ताइम नहीं लिया है और यह बहुत जादा बड़ी टनल है मुझे तो लग भार से लोग मुझे बंद ना करते हैं मैं अगर मैं यहां बंद हो गया तो एक तरीक से मैं प्रिजन मी बंद हो जा तरीक से लिए तो प्रिजन में पुछ यहां से नजर भी नहीं आरी है पतानी आकर कितनी बड़ी टनल है यार यह बंद हो नहीं ले रही है फिलाल यहां पर सामने आग को एक कट आप जो की टन हो रहा है और वेट सामने मुझे कोई तो लेटर नजर आ रही है और शायद से यही है इस टनल की एकजिट अगर मैं इस लेटर के तुरू बाहर निकलता हूं तो शायद से मैं प्रिजन के अंदर एंटर कर जाओंगा और अगर कोई भी प्रिजन गार्ड यहां पर नहीं हुआ तो अपना काम हो जाएगा हम लोग ट्रैवर और फ्रैंक्लिन को यहीं से इसकेप कर वा लेंगे कोई पुलिस से फाइट नहीं करने किसी को कुछ नहीं पता चलने वाला और अपना सारा काम हो जागा लेट्स को तो भी फिलाल मैं चुका हूं इस शाफ्ट से बाहर और एक बार ही आप लोग इधर ध्यान से देखो यह कितनी चाहदा खतरनाक किसी गलती हुए नहीं कि कुछ इस तरीके से बजने लग जाएगे और अपनी बैंड बज सकती है तो मुझे मेली ध्यान एक कोई भी प्रिजन गाड मुझे देखना ले फिलाल यहां पर कोई भी प्रिजनर मुझे नहीं आ रहा है शायद सारे का सारे सारे सोच आते होंगे सामने को बैंडिंग weakness wasn't an auto in satu kandos w ookson को कहुंत था जाक प्रिएए वे फोल्यां पयर बॉड जा को कि यहां पर कवछ ने तंब ईडत्र ले थाम का इस तंब है उसने प्राइल यहां उसने अपना डॉग बी साथ में रखा हुआ पता चला उसको नहीं है इसको नहीं है ऑर कि कोई बाहर का बंद आया है तो वो विट रो भाई उसके डॉक से मुझे तार तर लग रहा है इस ताइम पर तो फिलाल यह जो गार्ड है काफी ज्यादा आगे जा चुका है मुझे इस ताइम ना वो जो राइट वाली सामने को बिल्डिंग है मुझे उस बिल्डिंग के अ तो वो मुझे भी यहीं इसी बिल्डिंग के अंदर लेकर रहे थे फिलाल अभी मुझे पता डर क्या लग रहा है हो सकता है अंदर कुछ प्रिजन गार्ट सो और कुछ ऐसे प्रिजनर सो जिनने मैं सोच रहा था कि इस टाइम पर सारे सोरे होंगे लेकिन यहां पर तो बना रहा है नाइट लगा रहा है लेट्स को फिलाल मैं यह कहने जार था कि इधर ना कुछ प्रिजनर्स ऐसे भी हो सकते हैं जो में मारने पीटने के लिए आजाए क्योंकि लास्ट मेरी आत्री लड़ाई होगी थी किसी एक बहुत कतर ना गुंडे ने मुझे मारा तो यह प्रिजन कार्ट को यहां पर किसी ने लग रहा है बहुत ज्यादा बुरी तरा पीटा है और पका वो बंदा यह है है मेरे को लग रहे है इसको मार पीटके सोग है अपना यह पर फिलाल मेरे को इनसे मतलब नहीं है मुझे भी जल्दी से ट्रैवर इंड फ्रैंक्लीन को यहां पर तो कोई और पे भाई कोई तमीज ही निया सोने कि इतने मस्त मस इनको बेट दे रहे हैं लेकिन इनने सोना जमीन पर यह उसको देखो ऑई कैसे सो रहा है अंदर फिलाल यहां पर है कि ट्रैवर नहीं यहां पर को सच में ट्रैवर फ्रैंक्लीन कहीं पर भी नजर एक बर इसके अंधर दो लोग हैं क्या पता यहां पर हो त्रैवर् और फ्रैंकलेन वेड इहां पर चल के देखता हूं लेकिन इसके अंधर भी ट्रैवर्र फ्रैंकल नहीं है आपि गाईस तो बिना तो प्रेवर्दिंग नंभर 7 को पूरा को पूरा चैक कर लिया है एक प्रिजन सेल मैं उपन करके देखे बद ठावर और फ्रांकलीन मुझे इसके अंदर नहीं मिले और अभी मैं एजिली अंदर जा सकता हूँ पर पहले गन अंदर रख लूँ क्योंकि मेरे को ना खाली पहली किसी के पंगे में फसना नहीं है बाकि यहां पर कोई प्रेजन गार्ड नहीं है इधर बस शेफ है बाकि गाइस मुझे नहीं लगता कि ट्रावर और फ्रांक्ली इ अभी मुझे कहीं और ही जाना होगा यार उन दोन लोग को ढूडने के लिए यह ट्रावर मुझे यहां पर मारने के लिए चुका है मुझे लगी रहता है ऐसा कुछ होने वाला इसने रख के हमें एक दंडा मार दियो भी सर पे इस टाइम माइकल के आला सच मुझ में काफी अभी जादू बेट अभी यह फ्रैंकलिन की तो अकल्म को ठिकाने लगाने है पड़ेगे चल मार एक सिक भाई बेट यह भी बहुत जादा ही पूरी तरह मारने वाले यह एक सकिन मैं सोच रहों एक बड़ी साइड आ जाओं यह लोग एक बात कर लेंगे तो बढ़िया रह और यह ट्रैवर के रुड़ के मारने वाला है वह ही मुप मुप मुखे बड़ ले तीरी भैस की तु मारे का मरे को ले तो यह अब यह अब फ्रैंकलिन सच मुछ में बहुत जादा ही गुसे में आ चुका है और इस्टाम इसने मेरे वापस से फेस पेस्टिक मार दिया और त्रैवर भी मुझे श्चय मारने के लिए हा चुका है यहां पर यार ममेर को बिल्कुल नहीं समझ आरा कि मुझे क्या करना चीए मैं जैसे अपने का ट्राय कर रहा हूँ यह ट्रैवर वापस वापस आके मुझे की कर दे रहा है अगर एक बारी में गलती से उठ गया ना कि वह समसे इन दोनों की मैं बचा डालूगा मेरे बास इन बचाने और अगर अगर अभी मुझे इन इन इपनी बात पताने है तो इक करना ही पड़े गए एक तो यह मैं दोनों लोग को प्रिजन से बाहर निकालने में लगा हूँ और यह कि भाई मेरे को ही मारे जाने हैं अभी इनका बहत हो गया मैं ट्रैवर के भी स्टन गन बचाने वाला हूँ और साथी फ्रैक्लिन के भी मैंने स्टन गन बचा दिया है क्योंकि सीदी सी बात है अगर इनको मैं अपनी बात नहीं बताऊंगा तो फिर हम लोग अपनी पैसिफिक बैंक में हाइस्ट भी नी कर वेट भाई सब इसको बड़ी जल्दी होशो आ रहा है वापिस से मैं इसको लिटा जेए उठ अब उठ तो फिल तो फिल मेंने ट्रैवर एंड फ्रैक्लिन को मार पीट के पूरा का पूरा प्लान सबझा दिया कि मैं इस प्रीजन में लोग से फाइट करने नी आया हूँ उ और यह रड़ी है हमारे साथ पैसिफिक बैंक में हाइस करने के लिए बड़ प्रॉबम के है यह फ्रैक्लिन कहारा है कि 50 परसें उसे चाहिए और ट्रैवर बाकी 50 परसें उसे चाहिए और मुझे क्या मिलेगा क्यर चोड़ो मुझे उसम मतलब निया है मिरको तो वबस आर् यहां से साइड साइड से जल्दी से निकलने के तो जादा पढ़िया रहेगा वाकि यहार इन लोगों ना मार मार के पैर के हालत कुछ हैसी कर देगी मैं भी तेज भाग भी नहीं पा रहा हूं तो भी फिलाल हम तीनों लोग भाग कर जा रहे हैं सीथा टेनल के लिए और फिर से निगलें के लोस अंडोस और अच्छी बात तो यहां पर कोई भी प्रिजन का सिक्यारटी गार्ड नहीं है तो जितना कम टाइम है उतने कम टाइम से फटा फट निकल लिया जाए अपनी जो किसी को कुछ भी नहीं पता चला और वेट हम लोग भी इस लेटर चलते हैं और अभी बहुत तेज भाग के जाना पड़ेगा क्यों कि यह टनल सच मुछ में बहुत जादा लंबी है भागते हैं बिना किसी देरी के हमें भी जल्दी से जाके हाइस भी करनी है वहां पर लेस से एसकेप कर चुके हैं अब जल्दी से जल्दी ना हम एक बड़ी आसी गाड़ी रूड़नी होगी ताकि हम फटा फट यहां से निकल ले और पहले तो हमेना इस प्रीजन से बहुत दूर जाना पड़ेगा पता चला गार्स जो है वो तावर से हमें देख रहें कि हम लोग जल्दी से जल कर बैठते है वाई गाड़ी में त्रैवर ने क्योंकि गाड़ी अराम से मस्कप जा लिया मैं पीछ वाली सीट पर बैठ चुक हूं त्रैवर फ्रैंक्ली ना गे बैठ चुके हैं अब जल्दी से हम लोग पाउचते हैं सीधा लोस आंट उस जाहां पर हमें तो अभी फिलार हम लोग अपनी गाड़ी लेकर वापिस से पोच्छुके हैं लोग साथ में और भी रात के तीन बच रहे हैं हमें चोरी करने निकलना है चार बजे लेस्टर हमारा उस जगह पे बेट कर रहा है पूरा को पूरा प्लान बताने के लिए चल दी सिपनी गाड़ जो है उस जगह पर लेकर चलते हैं बाकि मैं राइब कर रहा है और काफी जदा अच्छा लग रहा है वापिस से काफी टाइम बाद हम तीनों जा रहे हैं कोई चोरी करने के लिए और ये शायद से लेस्टर का कोई नया सीक्रिट बेस है पार बहुत कतरना कैमरा और बहुत लेस्टर ने मुझे पूरा कपूरा प्लान एक्स्प्लेंग कर दिया कि किस तरीके से में पैसिफिक बैंक में हाइस करनी है बाकियार सच बता हूं तो इसके पैंके कोडिंग मुझे ये जोरी बहुत चादा सिंपल लग रही है एक बार याप लोग सामनी बोट देखो लेस बूलेस्टर यहां पर बहुत जादा खतर नाख तरीके से इस हैस को करने की मूर में है उसने पुरा पूरा चुपा रख ता उस अटा कर इस टानल को ओपन कर दिया है वही सच मुछ में बहुत जादा खतरनाक आइडिया अभी हमें चाल लाए बट उससे पहले पूरा प्ल तो यह कुछ कपड़े हैं लेस्ट ने में बोले हैं कि हम तीनों को यही कपड़े पैन कर जाना है एक जैसे कपड़े कुछ हमारे लिए अलग-अलग फेस मास्क है जिससे हमारा पूरा फेस कवर रहेगा ताकि जितने भी सीसी टीवी उसमें हमारी फोट ना है बाकि अगर ऐसी कोई बड़ी प्रॉब्लम आ चाती है बैंक इंदर तो यह हमारे लिए गाड़ी है जिससे हम लोग यहां पर बैट के भाग सकते हैं वापस से और य गाइस तो भी हम तीनों लोग रेडी हैं सुरी को करने के लिए हम लोग ने अपनी आउटफिट चेंज कर लिया है अपने फेस पे बहुत जादा खतरनाक सा मास्क लगा लिया है बाकि हम तीनों के पास यह एक बैग है जो कि लेस्टो ने दिया है इन सब के अंदर में पैस जिसके लिए हम लोग सुबह से लगे है अगर एक बार ही है सकसफुली हो जाती है तो फिर सच मुझ में अपने मजे आ जाएंगे बाकि अभी यहां पर फ्रैंक्लिन उतरकार रा चुका ही यह रेड वाला फ्रैंक्लीन है यह जो ब्लू मास्क वाला है कि ट्रैवर है मतलब ह अभी हमें एक दूसरे को पैचानने है तो अपने मास्क के कलर से पैचान सकते क्योंकि ऐसे एक दूसरे को कोई नहीं देख पाएगा फिलाली टैनल शायद उतनी लंबी तो नहीं हो निचे जितनी प्रिजन वाली टैनल है यहां यहां पर अच्छी चीज है कि लाइट लग कर देता हूं एक बॉल पुरी टूट चुकी है जल्दी सेम लोग चलते हैं बैंक के अंदर अपनी बार निकाल लेनी चाहिए वह बाइस आप कितना जादा एजी लग रहा है यहां बैंक के अंदर आना वो भी सीधा उस जगा पे जहां सारा का सारा पैसा है तो चलो काई अपन करने के लिए कोई भी की वगरा की जरुत नहीं थी कोई पास्वा नहीं डालना पड़ा बाइदवे अभी रहा हम चलते हैं इस दूसरी वाली साइड पर और ट्रैवर को मने वह वाली साइड को लूटने के लिए बोल दिया है फ्रैक्लिन और मैं जाएंगे इस वाले वोल्ट को इसली है करके ओपन कर सको लेश्रो के थ्रू और दन गाइस तो हैकिंग कंप्लीट हो चुकी है और दर्वाजा ओपन हो चुका है फड़ा फरसे चलते हैं अभी हम लोग अंदर और वे गाइस यह देखो एक वोल्ट के बाद यहाँ पर एक और वोल्ट है और इस वोल्ट को हम लोग इतनी इसली ओपन नहीं कर सकते है वगर करके इसलिए लेस्टो ने हमारे साथ बेची थी ड्रिल मशीन ताकि इसका लोग है उसको प्रॉपरली मेल्ट करके इसे ओपन कर पाएं वैसे ही एक ड्रिल मशीन नहीं है यह टाइप से लेजर है जो कि इस लोग यह लेए और यहां पर दिखार है कर मैं 960 डिग्री से उपर जाता हूं तो शायद ओ टेस्ट करना ही ता और यह देखो 960 से उपर जाते ही अपना जो यह है फेल हो जाएगा तो मुझे दुबारा से ट्राय करना है और इस बारी कोई भी मिस्टेक नहीं होनी चीर ड्रिलिं इन बाकी पांचों से बहुत जादा है फिलाल इस काम में सच मुझे में काफी ज़दा टाइम लग गया और अभी है मेरे जल्दी से पेंटिंग चुरा कर यहां से निगलना है इधर में सबसे पैसा बहुत होगा वट हम लोग को जादा टाइम वेस्नी करना मेली जिस में हीट मारते बारी नीचे से कम करी लेजर की जाद में काफी दिर से गलती कर रहा हूं विरको ना लेजर पहले थोड़ी सी पत्री रखनी है उसके बाद फुल ब्रॉड करके फैक नहीं है और यह जो लेजर है कट हो जाएगे लेट्स को फाइनली पूरा का पूरा जो बचगी अपनी पिलाल फ्रैंकली ना चुका है ट्रैवर ने अब तक वाली साइड पूरी लूट ली होगी और यहाँ पर सच में बहुत सारा गोल्ड है इस तरफ तो भर के कैश पड़ा हुआ है यहाँ पर बहुत सारा गोल्ड है और इधर भी काफी सारा कैश है ठीक है त यहाँ पर अभी पर कोई प्रैंटिंग अगरा नजर नहीं आरे यार गसम से मतलब अभी फ्रैंकली यह सब काम कर रहा है सामने एक ओल वोल्ट है यह बैंक कितना पड़ा है वाई किसम से खतम नहीं का ना मिले ले ले रहा है मैं कम सब चोटा वोल्ट कोल आँ अगी इसे भ ब्लास करेंगे तो हमारे कोई डामेज नहीं आना चाहिए मैं आचुका हूं फ्रैंकली भी आजाए तो फटा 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 से में एक ही साथ बटन दबाएंगे त्री तू वण लेट्स गो मैंने बटन दबा दिया मेरे बॉम ब्लास्टों के भी बॉम ब्लास्त हो चुके है पर दोने दर्वाजें खुल गए चल कर फटा फटसे जितना भी जोल्ड है ले अपने बेर लेते हो यह अभी भर बर डाने वाला में बाद्र ले जितने भी गोल्ड की बार से मार्केट में बहुत ज़ादा महंगे बिकने वाले हैं तो ये मैंने पिकप कर लिए उतर फ्रै इसको उपन करें पता चलेगा तो फड़ाफट से भी एक करते हैं यहां नगानी होगी पैंड्राइब लेस्टर वाली और यह दो ही सेकिन में अटोमाटिक एक है को जाएगा लेट्सको तो फानली मैंने यह वाले वाले का की पैड भी है करें इसको उपन कर दिया और यह सच म पैंटिंग चोड़ो यहां पर एक रूबी है यह सच मुच में बहुत जादा ही महंगा होगा तो सबसे पहले हम लोग इसी को कट करके बाहर निकाल लेते हैं ग्लास हमने काटने का प्रोसेस स्टार्ट कर दिया है यहां पर एक तरीके से बर्ण होगा और प्रोपर्ली ग्ल जाएगा और सिफ उत्ता ही ग्लास हम लोग काट जितने में रूबी बहार आजाए इस से जादा हमें नहीं चाहिए बाकी रहस्ता ने काप सारे टूल समें देके वेगा जिस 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 के आपर जरुट पढ़ने वाली थी और अगर यह नहीं हो तो शाहत हम लोग से अभी मेरे को इसे प्रोपर करना है फिर यहां से डाउन की दरफ करना है और यार इस तरीके से थोड़ी सी खराब होती है बढ़ा वो बंदा शाहत दुबार से फ्रेम करवा लेगा शलो तो एक पेंटिंग मैंने काट कर निकाले है फड़ा फट से जो दूसरी वैली पेंटिंग ह मैं इसको भी फटा-फट से कट कर देता हूं पता नहीं आकरकार इन पेंटिंग की कीमत बाहर कितनी जादा होगी हो सकता है मिलियन या बिलियन डॉलर में हो और हम इसे खाली पी ले जाकर इस बंदे को दे देंगे बठा हमें फिर सेफ भी तो रहना है अगर एक बार इसमे को भी लूक या निकलना चाहिए यहां पर बहुत सारे थोड़े बहुत नहीं तो कितने सारे डामन पड़े ले लेता हूं यार थोड़ी से एक्से आजेंकि कोई दिक्कत बात नहीं है यह जितना भी डायमन अठा कर मैं अपने बैग में बरना शुरू कर दिया है क्यां यह यहां पर एक लास्ट रोली और बची है, फड़ा फट से भी डामंड बाहर निकाल कर जल्दी बढ़ते हैं अपने बाग के अंदर, तो चालो काई सभी फिलाल काफी अच्छी खासी चूरी होगी है और शायद अभी हमें यहां से निकलना चुह है वापिस से अपनी घर के लि उने रात और रात इतने बड़े बैंक से बड़ी चोरी कर ली और किसी को भी कानो कान खबर नहीं पड़ी फड़ा फट से हम लोग इस लेडर के तरू ऊपर चलते हैं मैं तो यह सुच रहां कि कल जब बैंक वाले अपने बैंक पहेंगे और उने पता चलेगा कि कोई बहु यहां से जा चुकी है क्योंकि उनका सीन यह था उन्हें बैंक की दूसरी वाली साइट का पैसा चुरा ना था तो उन्होंने जल्दी से चुरा ले वो निकल ले हमारी वाली साइट पर काफी सारे लोग से तो में टाइम लग जया बटा चोरी सक्सेफुली कंप्लीट हो पेंटिंगे ले चोरी करी थी बट मुझे पता नहीं ऐसा क्यों लगग रहा है कि जैसे पुलिस को हमारे बारे वीट वीट वाली साइट वाली पूरी ने पूरी को पुरे एर एर को घेर रख गार रहा है और अभीन आपने पास कोई उप्शन नी है मुझे अपनी गाडी क तो में यूस करनी है इस गाड़ी के इंडर बहुत खताना गन है अब आओ तुमारी ऐसी की तैसी किसी को नी जोड़ने वाला यहां पर जितने भी पुलिस वाले है इन सब के मैंने भर बर के गोलिया बजा दिया है जल्दी निखाल गाड़ी इसको लेकर चल यह गाड़ी पा जो किया है जोड़ी तो लिख मारे लेकर किसी नहीं कर दा गार ओकर अबर लेस्टर के प्लानिक नहीं आ यह गारा किल वही होगी है घ्र लेस्टर तो उटा अब हमारे लिए यह जिए कुछ करता है वह ऐसा क्यू को गरेगा इसा क्यों पर बुट मुंकु समिन नहारा हम ल इसका बेड़ अब इसका यह पूर्ड नहीं होगा गया फूरा है इसका ब्लास कर दिया है चल्दी से जल्दी निकल दाओ टालो भाई गाड़ी एटालो सब गाड़ दुगा में स्टाइम अब इम लुक शहर से तो बहाल निकल चुके हैं बट यहां पर और भी सिक्योरटी है पूरी के पूरी स्वैट हमें मारने के लिए आचो कि है बट इनकी गाड़ी मैंने ब्लास कर दी उपर है इस एलिकॉप्टर को ब्लास करना होगा क्योंकि यह पीछा नहीं चोड़ने वाले भागी भाई खतरनाग गाड़ी है और को नहीं हटा भाई इसको नहीं चोड़े किसमत भी बहुत ज्यादा खराब है पीछे दो हेलिकॉप्टर और आ चुके हैं तो फाइनली अभी हम लोग पूछ चुके हैं मेल हाइवे पे रोंग भी जा रहे हैं लोग बट कोई दिक्कत वाली बात नहीं पर जितने लोग है सब को मार मार के किराने वाला हुआ बहुत एक बारी तो शायद से जो पुलिस वालों की गाड़िया है यह जो फाइब वाली पुरी स्वाट है यह मारा पीछा करने चूड देंगी हां वह बात अलग है हलिकॉप्टर तब हमारे पीछे आने वाले हैं बट फिर भी हलिकॉप्टर से में टेंशन लेने की बात नहीं है मैं इन सबी को कुछी सेकिंड में ब्लास्ट करके डाउन कर सकता हूं वे एक सेकिंड आने दो अब इनका यह जो हेलिकॉप्टर है यह पूरा मैंने ब्लास्ट कर दिया है बाकि भाई फ्रैंकलीन के ड्राइविंग बहुत जादा तगडी है बंदा ड्राइविंग करते करत से बहुत तगडी आती है इसले चला रहा है ताकि पुलिस वालों को हमारे हमें फोलो करने में प्रॉब्लम है यह पर यह गाडी ओर आचुकी जितने लोग है मैं तो भाई भी सब कुई धड़ादर मारता जा रहा हूं बहुत ज्यादा बूरी धरा बाकि अभी सामने से एक गाडी ओर रहा है इसका टायर मारो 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 गए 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 दो लोग ते दोनों को तपका दिया है एक फाई भी वीकल यहां पर आई है और यह भी पूरी जा चुकी है हमें कहीं पर भी अपनी रोकनी नहीं है बस जितने लिएंदे आरहे हैं उन सब को तपकाते चलना है बाकि टानल कापी जाता सही है एट लीस हो मुझे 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 अपे यार हम जितना चाता बीड़ेंगे ना मेरे उतनी जाता गिरने के चांशिस बढ़ जाएंगे और अकर मैं गिरा तो फिर अमारा बचना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है बाकि पीछे जो काडी थी पर पर के गूलियां बचा दिया मैंने उसके अंदर अगाडी नहीं बचा पाया और सारे के तारे पुलिस वाले तुम्हारा वाई सबको मार डाल रा है बाकि हां इस तर्ट अंदर हमें हैलिकॉप्टर तो नहीं मारने वाले एट जलो बाई चलो कोई नहीं बचे का अब हम बस वो हमारे उपर यागा घरने वाला था मुझे एसा लग रहा था पर ठीक हम लोग बच गए एक हम लोग बच गए एक हमेरा पीछा कर रहा है अगी गाडी पानी में आ चुकिए और एक तब मस्तरी की से तैर यह जासा की लेस्टर नहीं बोला था अरे चले जावाई क्य अब मुझे यह आएड़ी एक गाड़ी लिबर्टी सीटे तक पहुच रहे कि या फिर नहीं फिलाल कई सब हम लोग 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 लॉस एंड वापिस नहीं जा सकते हमें लिबर्टी सीटी नहीं पड़ेगा बटा या मुझे नहीं समझ आ रही है कि पुलिस को आकर का प्ला मालूम कैसे वड़ा सिफ पसिफ हम चार लोग जानते थे तो हो सकता हम चारो में से किसी एक नहीं बात लीग करी हो बट मुझे बिल्कुल समझ नहीं आरा फिला अभी लिबर्टी चलकर उस बंदें को पेंटिंग पगड़ाते हैं देखें वह हमारी हमारी हेल्प करता है य जरू बताना कि क्या माइकल दुबारा अपनी पेले जर्सी नॉर्मल लाइफ जी पाएगा या फिर नहीं और अप्र वीडियो ची लगे तो फोड़ा फटी कुछा के लाइक करना इस वीडियो पर एम करते हैं 1.2 मिल्यों लाइक के लिए तो जल्दी से लाइक बन दबा की गोल कंप्रीट कर दो एंड इस बारी वीडियो काफी जादा लेट हो कि है बट नेक्स वीडियो जल्दी आएका लाइक गोल कंप्रीट कर दो फोमेंट्स लब बहुत सारे और शेर भी एडियो को चैनल पर निच्छा को सब्स्राइब कर देना बाकि मैं में लोग आपसे न झाल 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 झाल